आज के इस video में हम लोग देखेंगे types of wiring की। आप लोगों ने डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के जो है wiring देखे होंगे, जैसे cleat wiring, casing and capping wiring, conduit wiring, batten wiring या T R S wiring, lead sheathed wiring. तो इन सभी के बारे में जो है हम लोग आज के इस video में जो है देखने वाले हैं, जिसमें पहला है हमारा cleat wiring. इस तरह की wiring में क्लीट की मदद से वायर को एक जगह से जो है दूसरे जगह ले जाया जाता है। ये क्या है हमारा क्लीट है, जो कि पोर्सलिन या प्लास्टिक की बनी होती है। क्लीट के इस हिस्से को बेस और इस हिस्से को कैप कहा जाता है और वायर हमारा यहाँ से होकर पास होती है। इस तरह के wiring सिस्टम में एक क्लीट को दूसरे क्लीट से साठ सेंटीमीटर या ज़ीरो पॉइंट छह मीटर का गैप रखते हैं ताकि हमारे ये वायर लूज ना हो। इस तरह के wiring सिस्टम में जो वायर यूज़ किए जाते हैं वह वायर we I R से इंसुलेटेड रहता है, लेकिन आजकल हम पी वी सी वायर का यूज़ करते हैं।
इस तरह के wiring सिस्टम पुराने ज़माने में यूज़ किया जाता था। जो बहुत पुराने हमारे क्वार्टर्स या ऑफिस होंगे वहाँ पर अगर आप जाओगे तो वहाँ पर आपको देखने को मिल सकता है।
आज के इस दौर में cleat wiring टेम्प्रोरी पर्पस के लिए जो है यूज़ किया जाता है, जहां पर कुछ दिनों के लिए लाइटिंग सिस्टम की ज़रूरत पड़ती है, जैसे आपका मेला, marriage hall, party, festival, under construction building, army camp इत्यादि जगह जो है आपको cleat wiring जो है देखने को मिलता है। अब अगर बात करें cleat wiring करने के फ़ायदे, यह सभी wiring से सबसे सस्ती होती है। इसे इंस्टॉल करना सबसे आसान है। wiring में अगर कहीं भी फॉल्ट होता है तो उसका पता आसानी से लगाया जा सकता है। इस तरह के wiring में मेंटेनेंस काफ़ी ईजी होता है। अब अगर बात करें इस wiring सिस्टम की खामियां के बारे में, इस तरह के wiring में वायर जो कि खुले हुए होते हैं तो कभी भी वायर में जो है मैकेनिकल इंजरी हो सकता है। cleat wiring के वायर जो we I R से इंसुलेटेड रहते हैं वह एटमॉस्फेयर में मौजूद कॉमन साल्ट को एब्जॉर्ब करता है, जिसके वजह से वायर का इंसुलेशन रेजिस्टेंस रिड्यूस हो जाता है। अगर इस वायर के पास ऑयल या स्मोक आ जाए तो उस वायर के इंसुलेशन को भी डैमेज कर देता है और साथ ही साथ जो हमारी cleat wiring होती है वो दिखने में भी ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है। दूसरा है हमारा casing and capping wiring. इस तरह के wiring आप लोगों ने देखा ही होगा। इस तरह के wiring लो वोल्टेज के लिए सूटेबल होते हैं, जैसे घर हो गया, ऑफिस हो गया, दुकान हो गया। ये आपका casing and capping है जो कि P V C polyvinyl chloride के बने होते हैं। casing and capping ये आपको मार्केट में जो है फिट के हिसाब से मिलेगा। ये जो है हमारा casing है और इसके अंदर वायर को रखते हैं, फिर इसका ढक्कन लगा देते हैं। इस ढक्कन को ही हम लोग क्या कहते हैं, कैपिंग कहते हैं। यह wiring cleat wiring से थोड़ी कॉस्टली होती है और साथ ही साथ लेबर कॉस्ट जो है यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा लगता है।
इस तरह के wiring को ईजिली री wiring कर सकते हैं। कहने का मतलब अगर कभी वायर जल जाए या ख़राब हो जाए तो फिर ईजिली हम लोग इसका रीवायरिंग कर सकते हैं। यह wiring हमें देखने में भी अच्छा लगता है। अगर बात करें इस तरह के wiring सिस्टम की खामियां के बारे में, तो अगर कोई केमिकल पी वी सी के पास आए तो केमिकल जो हमारा पी वी सी को डैमेज कर देगी। तीसरा है हमारा conduit wiring. कंड्यूट का मतलब होता है नली। यह क्या हमारा conduit wiring है। इस पाइप को हम लोग कंड्यूट बोलते हैं और इसके अंदर जो है वायर रखते हैं। इस तरह के wiring में जो पाइप यूज़ करते हैं वह आपका पी वी सी, स्टील या गैल्वेनाइज्ड आयरन के बने होते हैं। conduit wiring हमारे दो तरह के होते हैं। पहला है हमारा surface conduit wiring और दूसरा है हमारा concealed conduit wiring. अगर conduit wiring को दीवार के बाहर करते हैं तो उसे हम लोग surface conduit wiring कहते हैं, और अगर हम conduit wiring को दीवार के अंदर करते हैं तो उसे हम लोग concealed conduit wiring कहते हैं। conduit wiring हमारा वाटर प्रूफ, शॉक प्रूफ और केमिकल प्रूफ होते हैं। सभी wiring से सबसे ज़्यादा जो कॉस्ट लगता है वो आपके conduit wiring में लगता है, लेकिन इस wiring का लाइफ सभी wiring से सबसे ज़्यादा होता है और इस तरह की wiring को करने के लिए हाईली स्किल्ड लेबर की ज़रूरत पड़ जाती है। अगर बात करें conduit wiring की सबसे बड़ी खामियां के बारे में, तो इस तरह की wiring में फॉल्ट का चांस बहुत ही कम होता है, लेकिन अगर कभी भी फॉल्ट आएगा तो इसका पता लगाना बहुत ही मुश्किल होता है। नेक्स्ट है हमारा batten wiring या T R S wiring. Batten wiring बहुत ही पुरानी और ओल्ड wiring सिस्टम है। यह wiring आपको जो है पुराने रेलवे प्लेटफॉर्म में देखने को मिल सकता है। यह जो है आपका batten wiring है। यहाँ पर जो आपके बेटेन लगे हुए हैं, इन सभी वायर के सपोर्ट के लिए जो लगाते हैं उसे ही हम लोग बेटेन बोलते हैं। बेटेन का मतलब होता है खांचे। बेटेन जो है आपका सागवान की लकड़ी के बने होते हैं। इस बेटेन का थिकनेस टेन एम एम होता है। batten wiring सिस्टम में जो वायर यूज होते हैं उस वायर का इंसुलेशन जो है आपका टी आर एस के बने होते हैं। टी आर एस का कहने का मतलब टफन्ड रबर शीथ। जो हमारे टी आर एस केबल होते हैं वह केमिकल प्रूफ, वाटर प्रूफ और स्टीम प्रूफ होते हैं, बट जो है आपका लुब्रिकेटिंग ऑयल जो है उस इंसुलेशन को डैमेज कर सकती है। यह wiring system casing and capping से सस्ती होती है, बट जो है आपका cleat wiring से महंगी होती है। नेक्स्ट है हमारा लीड सीथेड wiring. इस wiring के ऊपर या आउटर कवरिंग में लीड की कवरिंग चढ़ाई जाती है, जिसको हम लोग बोलते हैं सीथ। ये wiring जो है आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा, जहाँ पर आपका अंडरग्राउंड केबल होती है वहाँ पर आपको ये wiring देखने को मिलेगी। लीड जो है हमारा एक ऐसा मटेरियल है जो अपने अंदर से पानी को जाने नहीं देता है, इसलिए यह wiring सिस्टम एटमॉस्फेरिक कोरिजन से प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको जो है टाइप्स ऑफ अर्थिंग के बारे में अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो दिल से लाइक कीजिए और अपने इलेक्ट्रिकल फ्रेंड के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिए।